सत्य व्रत नू त्रिक संकु नाम थवानु कारण। भगवतिनी कृपाती सत्य व्रतिनी साप मुक्ती। सत्य व्रत नू सदे स्वर्गमा जवानो आगरह। वसिष्ट द्वारा सत्य व्रत ने स्ताप था हरिस्चंद्रणी कथा नू आरंप। व्यास जी कहेंचे राजन महराज मानधाताना सत्य प्रतिग्या वाला चक्रवती राजा था। संपूर्ण प्रुथ्वी पर तेमने विजय पताक का लहरा थी। तेमना भई थी लुटारा ने डाको परोतो नी गुपामा छुपाई गया था। आ कारणे इंद्रे तेमने रदध्यू स्यू नाम्ति व्यागर करतिया। मानधातानी धर्मपत्य नाम विंदु मति अतु। ते सस्विंदू नी प्रियपुत्री अती। ते प्रति वृता परम सुंदर अने बदाज सगुनोथी संपन अती। राजन मानधाताना विंदु मति ना गरप्ती बै पुत्रो थया। एक पुत्र नू नाम पुरुकुत्स अने बिया नू नाम मुचकुन्द हतु। पुरकुत्स ना परम दार्मिक पुत्र अरण्य थया, तेव अनन्य पित्र भक्त था, तेवना पुत्र नू नाम बुर्वधास्व थू, बुर्वधास्व ना धर्मात्मा अने परम ज्नानी पुत्र नू नाम हर्यस्व थू, हर्यस्व ना त्रिदन्वा अने अरून थया, अरुन्य पुत्र सत्यवरत नाम थी प्रख्यात थे हो। तेनी पासे अखुंट संपती है थी। ते स्वेच्छाचारी कामी, मुर्ख अने अल्टियंत लोभी हतो। ते अधम राजकुमार ने अपराध ना करने तेना पिताये कर्मा थी काड़ी मुख्य हतो। पची अन्याय अने अपराध ने कार्णे वसिष्ट ये तेने साप अप्यों हतो। के पृत्री पर तारी त्री संकुर नाम थी प्रसिद्धी थसे। तू प्राणियोंने तारू पिसाची रूपज बतावी सक्की। स्व्याज जी कहेंचे राजना प्रमाने तेने वसिष्ट जी द्वारा साप मलवा थी। सत्य व्रते कठोर तप करियों कोई एक मुनी ये तेने उत्तम मंत्र आप्यों। परम्तु कल्यान स्वरूपा प्रकृती मही भगवती जक्दंबानों ध्यान करता ते मंत्र नों जब करवा लागी। जन्मेजे राजाय कईउ मामते वसिष्ट जी ये साप अप्यापचीते राजकुमार त्रिसंकु पाप साप थी कई रिते मुक्त थेयोते प्रसंक कैवानी करूपा करो। व्याज जी बोलिया राजाय साप ने करने सत्य वृत्त ना बधाज पिसाज ना लक्षणों आवी गया था। परम्तु तेने भगवदी ने आराधन स्वर्यो करीयेक एक समयनी वाद्चे सत्य वृत्त नवाक्सर मंत्र ना जप समाप्त करीने हवन करवा माटे ब्रामन पासेक गयो। अने आदर पुर्वर्वक तेमने कैवा लगयो। भुदेवो हुँ आपनी सरण मा आवये चू आप मारी वाद सांबलो। हत्यारे आप बधा मानु भाव मारा यग्यमा रुत्विज बनो। आप वेद ज्याता आने दयालो चू। कारिया सिद्धी माटे विधी पुर्वक जपना दसांग हवणनी व्यवस्ता आपना पराधारिक छे। हे वेदग्य सिरोमनी ब्रामनों मारु नाम सत्य वुरत छे। अने हुँ एक राजकुमार छू। मारा सर्वांगी सुक माटे मारु आक कारिया आपे करू जुए। राजकुमार सत्य वुरत निवाद सामणिन ब्रामनों तेने कई उपाई। तमारा गुरुदेवे तमने साप आपियो छे। तेना कारणे अत्य आरे तमारमा पूरे पुरू पिसाच पनू आवे गयू छे। तेती तमारों वेदिक कारियमा अधिकार रहयो नथी। पिताय मारो त्याक करियो गुरुद्वारा वुँ पयंकर साप ग्रस्त छू राज्य पर मारो लेश मात्र अधिकार रहो नथी गोर पिसाजी पड़ान ने ए मने थहरी लिदो छे आवी सिती मां आवे सु करू आव विजार करिने ते राजकुमारे लाकडा पेगा करिने एक मोटी चिता तयार करे भगवती जगदंबान उस्मरन करिने ते ने चिता पर बैस्वानों निर्ने करियो अग्दी पान प्रजली थाई कियो राजकुमार सत्यवरते श्क्नान करियो त्यार पजी चिता नी सामे आज जोडी ने भगवती मां मायानों स्मरन करी चिता मां प्रेस्वा तयार थे उ राजकुमार मरवा तयार चे उजाने ने स्वयम भगवती जगदंबा तेमनी सामे वाकास मां प्रगट थे आ महराज भगवदी सी पर बैठा आता तेमने राजकिमर सत्य उरत ने दर्सन आपी ने मेग जेवी गंबेर वानी मा खायू देवी बोली अरसादू तमें आसू करी रिया छो सरीन अगनी मां ओमसो नही माँ भाग अतियारे सान थाओ अमें तमारा पिता वृद्ध थाई गया छे वीर तेओ तेमनो राज्य स्वापी ने वर्नमा तब करवा जवाना छे राजन सोक नो त्याक करवा ती 32 से तमारा पिता श्रीना मंत्रियों तमने लेवा मटे आऊ छे इमारी गुरुपाने कारणे राजा तमारो राज गादी पर वभीशे कर से त्यार बजी तमारा निष्टावान पिता ब्रह्मलोक मा जसे निष्चित छे व्याज जी कहे छे राजना प्रमाने सत्य वृत ने कहिने भगवती अंतर ध्यान थे गया राजकुमार जे चिंता मा बड़ी गिर्वा बड़ी मरवा तयार तो ते रोकाई गयो ते वक्ते मात मा नारज्जी अयोध्या गया तेमने राजा ने संपूर्ण मायती आपी ज्यारे राजा एक सांबड़िव के मारो पुत्र आ प्रमाने मरवा तयार थे ओ छे ते राजा ने मनमा खुबज नानी इतले के सोब उत्पन थे ओ ते अनेक विचारों करवा लगया पछी पजी तेमने मंत्रियों ने कहयो ते में मारा पुत्र सत्य औरतना दिविय कार्य थी सारी डिते परिजित छो ते बुद्धिमान पुत्र ने में मनमा चाले जवानी आ जंगल माज निर्धन मनुस्ति निजयम जिविरेयो छे वसिस्ट जे साप आपीने तेने पिसाच बनावी दिदो छे तेना दुख्ती गबराईने ते अगनीमा बड़ी मरवा तैयार थे ओ तो बरुंत भगवती जग्दंबाय तेने बचावी दिदो छे त्यारे ते त्या में हमें तपस्चिर करवनों निश्चे करी लिदो छे तेदी ग्राज गाजी पर सत्य वृत नो अभिशक करीने उसांति पुरोक वन्मा जवा आई च्छु शु आम कहिने राजाय मंत्रियों ने वन्मा मुकलिया तेमना मन्मा राजकुमान ने लावानी जिद्धून सवा अने सत्य वृत प्रती अपार प्रेम्ध पंत हतो मंत्रियों वन्मा जई ने सत्य वृत ने आस्वा सन आपी ने सनमान पुर्वक तेने राज़े मा लिया आविया राजाये जोयुके सत्य वरत अत्यन दुबळो थाई गयो छे तेना सरीर पर मेला फटेलाक बस्त्रो था माथा पर मोटी जटा आती ते खुबत चिंता टूर अने भयंकर देखा तो तो ते थी राजाये कयू में अ मारा पुत्र ने वनवासी बनावी ने केव निश्कुर काम करियू जी दर्मने जानлавा चता में मारा विद्वान अने युद राज्यना अधिकारी पुत्र ने आवी दरुधसा करी नाखे राजे नाप्रमने मनमा पश्यताप करिने महराज अरुने राजकुमार ने आलिंगन तथा आस्वासन आपीने पोता निपासे राखेला आसन पर बैसाड जो अने निती सास्त्र मा कोसरते राजा ये तिया बैठेला पुत्र ने गदगद वाने मा प्रेम पुरोग कई राजा अरुने कईउ पुत्र धर्म मा अटार स्रता राक्वी वडिलोवने ब्रामनोंने आधरा करवो नियाईती मलेला दन्नो स्विकार करवो पर प्रयत्न पुर्वक्र प्रजानों रक्षन करवो क्यारे असत्य पासन करवो नहीं अवले मार्गे जवो नहीं स्रेष्ट पुरोषोनी ग्या अज्या प्रमाने कार्य करवो तपस्वियोने शन्मान करवो दुस्ट ने चोरो ने सजा करवी इंद्रियोंने वसमा राक्वी बुत्र कार्यानी सफर्ता माटे अमेसा मंत्रियों साथे गुप्त मंत्रनों करवी, पूजा पुत्र राजया सवने आत्मा छे, नानाम नानी सत्रो नी पन ऊपेक्षा न करवी अज्ञकारी मंत्री पन जो सत्रो साथे मलल Ja copy परविश्वास न करवी, सत्रो नेमित्र बदाज ऊपर नजर राखवा गुप्त चरो राखवा, धर्ममा आस्ता राखवी, दर्रोज दान करू, नकाम वाद न करो, दुष्ट न संग न करो, जाजत न यग्यो करवाने मात्मों न सत्कार करो, स्त्री जुगारियने नपु संगनों क्यारे विश्वास न करो सिकार्मा अतिसे रुची न राखवी जुगार मदिरा, पान, असिल्य गितों न वेश्याव, थी बचीन रहवाने प्रजावनों पनावा अनिष्टो थी रक्षन करू, हमेशा ब्रह्म मुरत्मा उठू, स्नादा दिक नित्य नयमोती निवरुत थैने विधी पुर्वक परम अर्चन करू, पुत्र परा सकती ना चरणों नी आराधना करवी एज आ मनिष्य जन्मनु साफल्य छे, एक वार पन भगवती नी पुझा करीने कोई चरणाम रोत ले छे, तेने फरितिक क्यारे माना गर्भमा आऊ परतू न थी, आ संबुर्न जगत द्रस्य छे औने सबामा जवू और ब्रामणों ने बुलाईने तेमने धर्मशास्त्र नो निर्णे पूझो, वेज वेदांत ना पाराग्रमी आदर्णी आधरणी ब्रामणों नो पुझा करीने तेसों पुत्रों ने गायो, सोन वगेरेनु दान आपू, क्यारे कोई मुर्क ब्रामण नी पुजार न करवी, कोई मुर्ख बामन ने कोई कापू पड़े तो भोजन थी विशेश आपू नहीं, पुत्र कोई पन परिस्तितिमा लोब वस दर्मनों उलेंगन करवू नहीं, आव पुरान तरू एक परम करतवे छे, तारा द्वारक क्यारे ब्रामनों अपमा न थाई, थ छे, छेत्रियों नू कारण ब्रामनों छे, तेमा कोई संसै न थे, जल माथी अगनी नी ब्रामन थी छेत्रियों नी अने पत्थर माथी लोडाने उत्पति थाई छे, तेमनू सर्व व्यापी तेज पोतानी उत्पति स्थानों मा स्थाई छे, इच्छा नी कल्यानी इच्छा राक्तनारा राजाये विशेश रुपे थी आदर पुर्वक दान आपीने ब्रामण नो सत्कार करो। धर्मशास्त्र प्रमाने सदा दंड निजनों व्यवार करो जोई। नियायती प्राप्त थैला दंडों संग्र करो। व्यास जी कैचे राजन आप्रमाने पिताये उपदेश आप्यो। तेरे राज कुमार त्रिसंकुये आज जोडीने प्रेम पुर्वक गदगद वानी थी पिताने कैयू। बहु सारु आप्रमानेज करीश। पचि महराज अरूने वेजशास्त्रनाप पाराग्रामी पारगामी ब्रामाने बोलाविया। राज्यास भीशेक नी सामगरी एकत्रित करावी। बदाज तेर्थोनों जल मंगायू मंत्री मंडा। और बदाज सामंत राजाओ ने आमंत्रित करिया। सुब मुरत्मा राजाई राजकुमार त्रिसंकुने विधान साथे राज्याभी साथे राज्यासन पर बेषाडियो। आर इते पुत्रनों राज्याभी से करिने राजा अरूने तेमनी धर्म पत्नी साथे पवित्र वान प्रस्त्रम मा प्रवेस करियो। तेवो गंगा किनारे गयाने कठोर तब करियू। आज उसे पुरू थवादी तेवो स्वर्गे सिधार भी या। स्वर्ग मां देवता होई पन तेमनों स्वागत करियू। इंद्रासन पासेज तेमने स्थान मढ़ियू। स्वर्ग मां तेवा सूर्य जवात तेजस्वी बनी सोभी रहा, राजया जन में जए कईउँ प्रुबव, प्रभव आपे अमनाज कईउँ के गुरुदेव वसिष्ट जीए खुब क्रोध करीने सत्यवरत ने साप आपिऊ, तेना कारणे सत्यवरत पिसाच बनी गियो, तो साप ग्रस्त मनुस्य सिहासन पर बैस्वा माटे अधिकारी न थी गणातो, स्यत्यवरत यह कईउँ स्रेश्ट कार्य करियो, जना कारणे वसिष्ट जी ये तेने साप मुक्त करियो, ये ब्रह्मर सी आप क्रुपा करीने ये पन स्पष्ट करो कि आवी अधम प्रकृती पुत्र ने तेना पिताय आधर साथे पाचो केम बुलावियो, व्यास जी कहेचे राजन वेसिष्ट जीनो साप थताज सत्य व्रत्र माँ पिसाच ना बदाज लक्षणों आवी गया, ते अत्यां तो उग्रकृप अने बिहामन थाई गयो, परुम्तु तेने बगवती पाप नास पाम्यों ते आप अने तेजस्वी बनी गयो, कारण के बगवती नी अम्रुत में खुरुपा तेने शुलब थाई गयो थी, येतलु ज़नी बगवती नी खुरुपा थी वसीष्ट जी पन सत्य व्रत्र पर प्रसन थया, अने तेने तेना पितानों पन पृती प पात्र बनी गयो थो। पात्र बनी गयो थो। मुनी आप मारा द्वारा को यग्य कराओ के जना द्वारा। जना फर्द वारा मने आ सरीरेज स्वर्ग लोक मा रहवानी सुविदा प्राप्त थाई जाए। मुनी श्रिष्ट आप बदूज करी सको छो। तेथी हवे मारो कारिय अवस्य करवानी कृपा करो। देवताव माटे जे मुस्किल छे। तेवो मान यग्य करावीने मने स्वर्ग प्राप्ति करावी दो। वसिष्ट जी बोलिया मनुस्य देएथी स्वर्ग प्राप्ति अथी दुरलब छे। कारण सास्त्रमा एवी स्पस्ट घोष्णा छे के मरिया पछीच पून्य कर्मना प्रभावती स्वर्ग मा रहवानी सुविदा माले छे। तेथी सर्वग्य नरेश तमरा दुरलब मनोरतने पूरो कर्वामा मने पई छे। कारण के जीवता मानसने अपस्तराव साते रहवानों सुयोग प्राप्त थाई जाई एस संभव न थी। महाबाद तमें यग्य करो आ शरीर सान थया पछी तमने स्वर्ग मल से। वाज सामली ने रजा त्रिसंकुन मन अत्यत दुखी थे गिव। तेमने क्रोध पूर्वक मुनिवर्ने कई। ब्रामन आप जिव अभिमानने कारणी मारो यग्य नहीं करो तो हूँ। कोई विजापुरोह इतनी पासे आओ यग्य करावीस। त्रिसंकुनी वाज सामली ने मुनिवर्न वस्रिष जिए तेने तुरंच साप आपियो। आ दुष्ट बुद्धी तु अमनात चंडार थाईया। आ सरीर्मा अमनात तने पिसाट पनु प्राप्त थाओ। सत मार्गने दुषित करवावाद धर्मद ध्वजी नरेश तु माँ पापी छे। मरीने पन तने कोई रिते स्वर्ग नहीं मले। व्याजी कहेचे राजिन गुरुदेव वस्रिष जिना मुखेदियावान सब्दो निकरता त्रिसंकु पिसाट थेगियो। तेना कानों मा रत्न जडित कुण्ड़ अता ते पन तुरंत पत्थर बनी गया आप। सरीर पर नो सुगंधित चंदन लेप दुर्गम मा फेलाए गयो। तेने पहरेलों दिव्य पितामबल काळों रंगनु थाईगियो। मात्मा वसिठ जीना सापवे तेना सरीर नो वर्न आथी जयो करी नाथ्यो। वसिठ जी भगवती जग्दंबा ना उपासकता। तेती तेमना क्रोधनु आउँ परिणाम आविय। तेती भगवतीना बक्तनु क्यारे अपमान करूनी। मुनी वर वसिठ जी खूब निस्टा थी गायतरी मंत्रनों जब करता आता। राजयान पतानु कद्रूपु शरीर जोईने राजात्रिसंकु दुखी थाई गया। तेमनी स्थिती अत्यन दया जनक थाई गयी। तेती मुनी ना अस्त्रम मा पाचा करे न जता जंगल मा चाल्या गया। सोग थी व्याकूर थाईने मनमा विचार करे छे। हमें उन सोग करूँने क्या जाओ। मारू सरीर तदेंद कद्रूपु थाईगिय। मने वह कोई उपाय देखा तो नथी जयना थी मारू आ दुख दूर थे शेके। अविस्तिती मां ओं घेरे जाओ तो मने कोई जोईने मारो पुत्र पन दुखी थासे। चंडान आ वेसम मारी पत्नी पन मारो स्विकार नहीं करे। मंत्रियों पन मारो अनादर करसे। अग्नानी एने परिवारना लोको पन मारो साथ छोड़ी देशे। बदाय थी अलग थैने ज मारे रहू पड़से। आविस्तिती मां जीवता जीवा करता मारे मरी जोई श्रेश्ट छे। आत्मात्यानों विचार करताज बिजो विचार एपन आवियो के आत्मात्या तो करी लैस। परम्तु ए निश्चित छे के आत्मात्या करवा थी मारे जन्मो जन्म चंडाल थो उपड़से। अत्या दोस्त ना प्रिणमे उसाब थी क्यारे मुक्त नहीं थाओ। आव विचार करी ने फरी सावधान थे ने आत्मात्या करवी मारा माडे कोई रिते योग्य न थी। यह वी निर्डे करियो। जंगल मा रहने आशरीर मा थी करेला कर्मने भोगवी लओ। कारण के भोगवी लिधा पछी कर्म फर समाप्त थाई जाए छे। यह सिवाय आनाथी चुटी सकाय यह न थी। तेथी करेला असुप कर्मनों कर्मों तो मारे भोगवी लेवा जोई। हमें हुआ पवित्र आश्त्रम पासेज रहिने तिर्थाटन पगवती जग्दंबान उस्मरण औने संतो निसेवा करीश। गवनमा रहिने आप्रमाने तप कर्वा थी। मारा संचित कर्मों समाप्त थाई जेसे ने ते यह संभव छे के बाग्जी मा आसे तो कोई महात्मा पुरुस्त ना धर्षन न सुयोक प्राप्त थाई। आरी ते विचारी ने त्रिसंकु राजा तेना नगरमाजर जवा त्यता तेना नगरमाज न जता गंगा किनारे जैत रेवा लाग्यों ते वक्ते पोता ना पिता ने साप थयो छे। जानीने त्रिसंकुना पुत्र अरिस्चंद्र ने खुब दुख्थू। तेनी तेना मंत्रियों ने जंगलमा त्रिसंकुनी पासे मोखल जा। जानी त्रिसंकुना पुत्र अरिस्चंद्र ने खुब दुख्थू। जानी त्रिसंकुना पुत्र अरिस्चंद्र ने खुब दुख्थू। मंत्रियों ये कईउं अमें तमें अहिती पाचा जाओ। विलम करवो योग्य नथी मालो पुत्र अरिस्चंद्र महान पराक्रमी पुरुष्च छे। तेने राजगाधी पर बैसाडी ने राज्य नी पूरी विवस्था संभाळो। आ मारी आज्या छे। आ प्रमानेक त्रिसंकुना देश्ती मंत्रियों नी आखोमा आशु आविया। त्यार पच्छी वानप्रस्त जिवन व्यतित करवा राज्या त्रिसंको ये प्रणाम करीने त्यांती त्रंत पाछा परिया। अयोध्य आविने सुब मूरत्मा राजकुमार अरिस्चंद्र नित राज तिलक करी राज्या सवन पर बैसाडी। त्यार नित राज्या नी आज्या प्रमाने मंत्री होए जियारे अरिस्चंद्र न राज्या पिस्ग करियो त्यारे। परम तेजस्वी दर्मात्म राजायेक राज्यनों करभार पतना आथमल लेली तो। परम तु त्यारे पन तेने तेना पितानी दयानी ये स्थितीनी चिंता सतावी रहियती। अधियाई 10 अग्यार बार संपूर्ण।